नेगिटिव एटिट्यूड का क्या मतलब होता है या आज किस वीडियो में सीख लेते हैं नेगिटिव एटिट्यूड का मतलब होता है नकारात्मक रवया या नकारात्मक दृष्टिकौन यानि कि किसी भी चीज़ को जब आप नकारात्मक तरीके से देखते हैं यानि कि जब मानलेजी आपके जीवन में कोई समस्या आती है और उस समस्या को आप इस तरीके से देखते हैं कि ये समस्या आपके लिए बहुत नुकसान दायक है या ये समस्या आपके जीवन को बरबाद कर देगी या इस समस्या से निपटना आपके बस की बात नहीं है तो इस तरीके से जब सोचते हैं तो उसको नकारात्मक रवया कहा जाता है दूसरा इसको सोचने का ये तरीका हो सकता है कि समस्या जितनी बड़ी होगी उसका समाधान भी मुझे उतनी ही महनत करके निकालना होगा और उस समाधान को निकाल कर मैं हमेशा के लिए उस एक लैवल प इसको पार करना है तो ये एक आपका सकारात्मक रवया हो गया या पोजिटिव एटिट्यूड हो गया लेकिन अगर आप सोचते हैं कि ये समस्या आपका क्यों आई या आपको समस्या ये आपके जीवन में आती रहती है याना कि किसी भी चीज़ के बारे में बहुत या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे परियोजना के प्रति अपना नकारात्मक रवया बदलने की ज़रूरत है तो आप कह सकते हैं शी नीड्स टू चेंज अर नेगेटिव एटिट्यूड तो वर्ड्स द्प्रोजेक्ट अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और एकन को प्रेस करें